हलो अब बॉलो आप कैसे हो सब तो भी ठंड बहुत ज़ाद हो गई है सुबहे की शुरुबात हो गई है कल तो धूपने निकल थी आज तो चांसेज है धूप निकलने के क्योंकि हवाई तीनी तेज चल रही बेश्व दूप निकल जाए पर बहार जाने का काम नहीं है हवा बहुत तेजाज और हनी अभी तक अपनी छोटी से रजाई लेके और अपनी रजाई में बठा हुआ है हना हनी तो अभी चाइब बनानी है सुबही हुए चाइब भी नी पी है अभी चाइब बनाते और आज मेरे को जाना है डॉक्टर के पास इंजेक्शन लगवाने किस चीज के इंजेक्शन लग रहे हैं वह भी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगी चाइब भाई पीके बारा बत चुके हैं अभी और काम सारा हो गया खाना वाना मैं रेडी हो चुकी हूं क्योंकि मैंने आपको बताया था कि तब्यत खराब है तो इंजेक्शन लगवान है यह वली जैकेट और मैंने हाफ स्लीज के टीशेट पहने ही यह अंदर से हाफ स्लीज है और नीचे मैंने लोगर डाला है हाफ स्लीज मेर को इसलिए पहनना पड़ा क्योंकि ना जो इंजेक्शन लगने है वह एक तो यहां पर लगेगा एक दमकंधे के उपर शोल्डर प लगता है तो इसलिए मैंने हाफ टीशेट पहने हैं हाफ स्लीज की अब जलते हैं पहले इंजेक्शन लगवाया थे डुक्तर से बात हो गई है वह भी महीं पर यह क्लिनिक पे तो अभी नीचे चलते धूप ऐसे निकल गई है तो घर से निकल चुग है दोक्टर के बास जा को नहीं है तो अभी इसके पपाई है नहीं आप आई गई गई दलवा लिए नहीं का ट्रोड और रास्ते में जाम इतना था ना सोनीपद सीटी ने इतनी कंजस्टिड हो चुगे कौन से एरिये में जा लो कोई भी एरिये में हर जगह ऐसी रूट जा मिलता दिल्ली की तरह है हर जगह भीड होती है यहां पर भी अब सोनीपद में भी पता नहीं क्या दिन पर दिन डॉक्टर के पास पहुंच गया है अब लगवा लेते इंजक्शन फिर मापको घर पर जाके बताऊंगे कि मेरे को क्या विमारी और क्यों मुझे हर दो महीने में इंजक्शन लगव है ऐख अचा अच्छा अम माग्मा लगैं मम्मा को यहां डिग तो आनी ममा को कैसे लगेगा मम्मा को कि एक इंजेक्शन तो लग गया वह एक अब लगना मजा हागा गया क्या क्या कर रहे हो नहीं को नहीं को नहीं को नहीं लगेगा हना नहीं ममा को लगेगा अब नहीं लगेगा आपको अब कर दो अब खाजा रोनी चमन जाना नहीं कि अब दूसरे की तैरी हो गये वह अब उमैसा कमारे नमा मनुठोक दें सिद्धाएं कि अब जड़ा हुत्र जागा ठीक है जब गाना बसता है तो यह दोनों पापा बेटा ऐसे डांस करते हैं गाडी में अब जो इसमें उनकी पता नहीं क्या है वैसे बोल रहे ते के पतलियाज्मों की जल्दी मिल जाती है इसमें लगाना भी स्टार्ट किया ता पर मुझे निए इतना दर्द वह रहा इए पहले इतना नहीं हो अधा ता पर अब यह यह रही तो यहां जो शोल्डर पर लगए दवाई भी ले लिए अब निकल चुके हैं जाम लगा हुए है जाम तो मैंने आपको बिताया है सोनी पत्रिटी में हर जहां भी निकल लो भी जाम लगा हुए एंगाडी लगा दिया हुए और वहां पे रचना दीद उतार रही है अपने सूद दो दिन बाद दूप निकली अज यह थोडी बहुत आज वहां नहीं बैठे वान आज इतनी दूप नहीं थी तो आज हम नहीं बैठे एकदम केट के पास आज वहां पे इतनी दूप नहीं अने क्या वे जिए क्या लेकर बढ़ा नहीं का अपको क्या तो क्या वेड़ा कर यह बोली उल्ड़ा नहीं सिद्फ के लेकर पाड़ गए अज आपको ट्रॉब मार रहा हो किसे साइन इसको गोली मारूंगा इसको गोली बारूंगा अइसको प्राइब परसक्तलों आठान आठान मारा अरचाल रहा दो जोर आठें आठी चूटई जा रही है इस बिल्कुल भी निखाता थोड़ी से भी बिल्कुल है ना सब्सक्राइब तो दुबारा जा चुके थे हम दोख्ट्री के पास गय थे ना दवाई लेने तो फोन करके दुबारा बुलाया है सब्सक्राइब आपका लेला सकते हैं कि आं लेले कि आखिँ किसे एक करें रहे हैं नल्चा इदिए ने पुरिद्ध ड़ले बीतर है जाना दिए बीत्तर दी जी साहा आ गया जाए पीघ़ यह चाही पीघ़ कर देख गये तो देर नीचे भी बैठ गये थे क्योंकि सब्जी वाले को मैंने आपको बताया था फोन करके पुलाया था वो अंकल चले गए थे हम इनी से ले तो इनकी सब्जी अब बहुत अच्छी होती तो उनको फोन करके बुलाया था उनका वेट करके सब्जी लेके हमने उपर आके चाही पी ली है तो मैं बताते हूँ कि मैं दवाई लेने किस चीज़ की गई थी मेरे को क्या अब एक सिंपल वर्ड में बोले तो नजला या फिर नमूनिया तो बच्चों को भी गड़ता है पर नजला बोल सकते हैं और डॉक्टर्स की लैंग्वेज में बोले तो एक अलर्जिक सिच्वेशन है मुझे किस चीज़ से अलर्जी है पता नहीं अब यह अलर्जी हुई कैसे है वह मैं आपको बताती हूँ ज उसके बाद नमबर में मैंने कंसीव किया था और दिसंबर में मुझे पता चला थे एक महिने बाद टेस्ट वगरा जब हो थे हॉस्पिटल में कि मैं फ्रेग्नेंट हूँ तो एक महिना बीत गया था उस टाइम तक मेरा जुखाम ठीक ही नहीं हो रहा था तो मुझे भी और अब तक ठीक नहीं हो और उसके बाद फिर पता चल गया कि कंसीव फिर मैं ज्यादा दवाईयां भी नहीं खा सकती थी डॉक्टर ने मना किया था कि ज्यादा है वी डोजिज नहीं लेने हैं तो उन्होंने मेरे को ना नॉर्मल जुखाम की हलकी सी दवाई दे तो मेरा उसस नाग भी बहता रहता था नाग रुक जाते थे बहुत बुरा हाल था आँखों से ना पानी आने लगता था मेरे से काम भी नहीं होता था तो मैं एक E.N.T. स्पेशलिस्ट के पास गई और फिर उन्होंने बोला हम आपका एक्सरे भी नहीं कर सकते हम जादा तो उन्होंने म मेरे को सुब़ फिर जुखाम फिर मैंने दो-तिन दीन वेट किया फिर गई फिर उन्होंने एक हफ्ते की दवाय दे तो ये प्रोसेस ना मेरा पूरा 9 महिने चलता रहा कि अगर मैं दवाई ले रही हूँ मेरे साथ क्या होता था अगर मैं रात को ने एक रात भी मैं दवाई लिना भूल रही हूं न तो एक डोस भी अगर मिस हो रहा है तो मेरे को सुब इतनी तेज जुखाम होता था कि मेरी हालत खराब हो जाती थी आखों पे स्वैलिंग आखों से पानी निकलना तो डोक्टर ने जिसको बूब भी जापे में जापपा जो निकलता है ना लेडिस का मैटरनीटी टाइम जो निकलता उसमें आपके विमारी ठीक हो जाएगा आपको पूरे नो महीने मैंने दवाई खाई उसके बाद क्या हुआ जब हानी की बर्थ हुई जब ये पैदा हुआ तो मेरा जु जबाइयां लेना स्टार्ट किया उस टाइम कहा हो गया river in vegan लेवाइया इंट गोड़ быв com पता नहीं देश कुन कुन सी दौो नगयान ख्याई कई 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 महीने इलाज चलाय मैंने। कोई कहा कि ग्याइज को भून worst was out we ate ofTF से चाती। मैंने फिर बीच में कि लीकर लेनक हो दूखाती है। तो भी अब हनी ना साड़े तीन साल का हो गया है और नो महीने ये पेट में दा तो ये लगा लो साड़े चार साल हो गया है मुझे इस बिमारी से एक एलर्जी से और बहुत दवाईया खा चुकी कहीं से कोई अराम नहीं है अब जो ये डोक्टर जहां मैं गई थी ना वो मेर भी ना दवाईया नहीं खानी पड़ती है और मैं बिल्कुल ठीक रहती हूं दो महीने के लिए तो इसलिए मैं ये खा रही है और जहां तक मैंने जिन-जिन से दवाई लिये ना सब ने मुझे एक ही बात बोलिया है कि तुम्हारी ये विमारी जिन्दीगी भर अब ठीक न उस टाइम पिरिड पर अगर मैंने कोई अच्छा इलाज ले लिया तो मेरी बिमारी ठीक हो सकती है अदर्वाइस मुझे सारी उमर ये दवाईयां खानी पड़ेगे अब पता नहीं जो मैं इंजेक्शन्स लगवा रही हूं ये मैं पिछले दो साल से लगवा रही हूं दो अब देखते हैं कि क्या होता है अब जिसको भी नहीं लिया जा सकता कि मैं दूसरा बच्चा अभी हमारा प्लैनिंग वगए से कुछ है नहीं बाकी आगे देखते हैं जो भगवान की मर्जी होगी तो अब ये विमारी है जहां तक मैंने सुना है भई कि सम्मिर को यही बोल है कि maternity time में या conceive होने के वज़े से बच्चा पेट पढ़ने की वज़े से कोई बिमारी आपको लगे ना तो प्लीज कमेंट में आके जरूर कमेंट सक्षिन में आके जरूर बताए क्योंकि मेरी एक फ्रेंड है मेरे माईके में है उसके साथ भी यही हुआ उसके साथ क्या ह अब वह जब conceive कर रही थी ना तो उसके साथ क्या हो रहा था जब भी उसके पेट में बत्चा नो महीने तो उसको रही थी itching, itching की problem उसको जब से conceive होती थी और delivery time तक पूरे 9 महीने उसके पूरे शरीफ पे उसको खुजली रहती थी, हर टाइम वो खुजली करती रहती थी, दवाईयों से भी उसका राम नहीं पड़ता था और delivery होते ही जैसे बच्चे की बर्थ हुए वो बिल्कूल ठीक वो तो ठीक होई, मैं ठीक नहीं हुई पर तो अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ है या आपकी नोन में किस्ते के साथ हुआ है कि ऐसी बिमारी लगी है बच्चे के वज़े से तो प्लीज कमेंट सेक्षिन में आके कमेंट करके जरूर बताएगा आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है अब खाने का टाइम हो गया आप सबसे बहुत बात होगे अर अच्छा लगा आप सबसे बात करके मुझे अब मैं खाना बना लेती हूँ काफी लेट हो गई हूँ थोड़े में मिलते हूँ खाना बना के अन्य मम्मा आपके लिए क्या लेका रही है देखा आपने क्या लेका ही मम्मा आपके लिए मेडिसीन अन्य अच्छा गोबर से याद है मैं आपके इच्छी सुर्ट आती हूँ हम एक बार गूमने गए वे थे मनाली गए थे हम रेस्टोरेंट में बैठे थे हम सब गये थे जिनको आप लोग में देखते थे लो फैमिली तो सब बच्चों से पूछ रहे थे सब क्या खाऊगे क्या खाऊगे तो हन्य की बारे आहने से पूछा वो जो बेटर था वहीं खड़ा दो यह उसको पोला कि अब दान्सिंग की को रहे है यह दवाई ने इसको चमच में लगी रहते तो इसको हाँ से खिलाना पड़ता है अब बूबू दे दूँगे अब से उसे करने इसको गुदनाइट बोलो गुदनाइट अच्छी से बोलो गुदनाइट उद्र बोलो सबको गुदनाइट अब दे जाने